नमस्कार, मैं Himanshu Mishra और आप देख रहे हैं THE INSIDE STORYI। एक बार फिर चुनावों की हलचल तेज है। 10 जुलाई यानी कि कल अ, सात राज्यों की 13 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं, लेकिन हम उन उपचुनाव की बात ना करके बात करेंगे जहां पर उपचुनाव नहीं हो रहे हैं। देश का सबसे बड़ा सूबा उत्तर प्रदेश, 10 विधानसभा सीटें वहां पर खाली हुई हैं, लेकिन वहां पर चुनाव नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है, क्या कारण है इसके पीछे? क्या Akhilesh Yadav का PDA फॉर्मूला है जिसने भारतीय जनता पार्टी को परेशान कर कर रखा लोकसभा चुनाव में भी और आगे आने वाले समय में भी ये परेशानी बन सकता है? क्या ये वजह है? इसको लेकर बातचीत करेंगे डॉक्टर Sanjeev Trivedi जी हमारे साथ हैं। संजीव जी, क्या देखा जाए, किस तरह से देखा जाए, एक तरफ उपचुनाव हो रहे हैं, एक तरफ उपचुनाव नहीं हो रहे हैं, जबकि 10 सीटें, अ, उत्तर प्रदेश में हैं जहां पर उपचुनाव होने थे, लेकिन अभी तक ना ऐलान हुआ है ना कोई सुगबुगाहट है। तो किस तरह से इसे देखें और राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में भारतीय जनता पार्टी जो लोकसभा चुनाव में जो नतीजे रहे हैं उससे दो चार हुई है, क्या वो वजह है? Akhilesh Yadav का PDA फॉर्मूला वजह है क्या?
देखिए, विस्तार में जाने से पहले आपका ध्यान खींचना चाहूंगा लखनऊ से एक, एक खबर जो आई आज उसकी तरफ। लखनऊ में जो samajwadi party कार्यालय है उसके बाहर एक पोस्टर लगा। वो पोस्टर जो कहता था कि अयोध्या तो झांकी है,
हम्म।
मथुरा अभी बाकी है।
हम्म, हम्म।
अयोध्या चित्रकूट तो झांकी है, मथुरा अभी बाकी है। अयोध्या के बारे में और चित्रकूट के बारे में जो चर्चाएं हो रही हैं वो सब लोग जानते हैं कि इस बात को लेकर है कि भारतीय जनता पार्टी अपने तमाम दावे के बावजूद जो मंदिरों के शहर कहे जाने वाले ये सब शहर हैं, यहाँ वो चुनाव हार गई। टेम्पल सिटीज़ अयोध्या को कहा जाता है, चित्रकूट को कहा जाता है।
हम्म। बिल्कुल।
तो फैज़ाबाद भी चुनाव हार गई, सीतापुर भी चुनाव हार गई और उसके अलावा चित्रकूट भी चुनाव हार गई। आप बाहर निकलिए तो नासिक भी चुनाव हार गई। तो आखिर ये जो पोस्टर लगाया गया, ये एक आत्मविश्वास कि हमारा फॉर्मूला जो है भारतीय जनता पार्टी के फॉर्मूला के आगे ज़्यादा दमदार साबित हुआ PDA, जिसका आपने नाम लिया। और इसीलिए कहा गया कि अयोध्या चित्रकूट तो झांकी है, मथुरा अभी बाकी है। उसका अर्थ ये है कि इस तरह के जो दावे हैं, अयोध्या तो झांकी है, मथुरा काशी बाकी है, भारतीय जनता पार्टी किया करती थी और टेम्पल मूवमेंट से जुड़ा ही हुआ है ये।
हम्म।
और आज देखिए कि वक्त बदला है तो उसके मायने बदल गए और नारे के मायने बदल गए।
नारा वही है <laughs> लेकिन लगाने वाले चेंज हो गए हैं। <laughs> हाँ, मायने बदल गए।
हालांकि बाद में इसे थोड़ी देर के बाद इसे उतार लिया गया, इस पोस्टर को, इस बैनर होर्डिंग ये उतार लिया गया क्योंकि ये थोड़ा ज़्यादा हो रहा था, समाजवादी पार्टी वालों को लगा होगा। लेकिन देखिए कहानी तो कुछ घंटे ही रहा ये पोस्टर, वो कह गया कि आत्मविश्वास से लबरेज समाजवादी पार्टी है उत्तर प्रदेश में और आत्मविश्वास की कमी है भारतीय जनता पार्टी में। और शायद यही वजह है कि आज की तारीख में जब कई राज्यों में चुनाव हो रहे हैं, लोकसभा के दौरान खाली हुई सीटों की तो उत्तर प्रदेश में नहीं हो रहे हैं, और भी वजहें हो सकती हैं, लेकिन
हालांकि ये काम इलेक्शन कमीशन का है, इसमें कोई पॉलिटिकल पार्टी क्या ही तय करेगी।
पर
लेकिन हैरानी इस बात पे है कि सीटें खाली हुई हैं, सेम टाइम पे खाली हुई हैं। नियम ये कहता है छह महीने के अंदर हो जाने चाहिए इलेक्शन। कुछ सीटों पर हो रहे हैं, कुछ पर नहीं हो रहा है। तो ये
उतना ही नहीं, ये तो उत्तर प्रदेश की बात हो गई, बिहार में भी चार सीटें हैं जहां चुनाव, और वहां तो मज़ेदार ये है कि एक पर तो हो रहा है, लेकिन चार जो बाकी लोग चुन करके पहुंचे हैं संसद, सांसद बने हैं, उनकी सीटों पर नहीं हो रहा है।
हम्म एक ही पे हो रहा है, बाकियों पर नहीं। हम्म
और एक जो कि सांसद बनने के लिए उन्होंने पार्टी से इस्तीफा दिया था, जिस कारण से रिक्ति हुई थी, बीमा बीमा भारती, तो बीमा भारती लड़ी पप्पू यादव से, पप्पू यादव जीते, लेकिन उन्होंने विधायकी छोड़ दी थी क्योंकि पार्टी बदल लिया था उन्होंने, तो उस पर तो हो गया इलेक्शन, बाकी की सीटों पर तो हाँ, ये आपका कहना सही है कि कब उन्होंने इस्तीफा दिया इस पर भी तय होता है।
बीना बीमा बीमा भारती। हम्म हम्म हम्म
लेकिन ये बात तो अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है कि आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी आत्म मंथन की मुद्रा में है। वो इसलिए क्योंकि पिछले दिनों 6 और 7 जुलाई को लखनऊ में बीएल संतोष, जो कि राष्ट्रीय संगठन महासचिव हैं, वो पहुंचे थे लखनऊ और बड़ी बैठकें हुई हैं उत्तर प्रदेश में, लखनऊ में। और ऐसी बैठकें जो कि इस बात को तय करने के लिए थी कि आखिर बासठ से तैंतीस का जो आंकड़ा आ गया तो वो आया कैसे।
हम्म
तो वो कुछ इस तरह से बताया गया, समझाया गया, क्योंकि रिपोर्ट बनी है तो वो रिपोर्ट दिल्ली जाएगी। तो संतोष जी को ये रिपोर्ट दी गई है और बैठकों में कौन लोग मौजूद थे उसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना गंभीर ये मसला है और कितनी संजीदगी से इसे केंद्रीय नेतृत्व ले रहा है।
केंद्रीय नेतृत्व के दूत बनकर बीएल संतोष पहुंचे तो पहली बैठक मुख्यमंत्री, दोनों उप मुख्यमंत्री और उसके अलावा प्रदेश इकाई के संगठन महासचिव वो बैठे।
हम्म।
कोर कमेटी जिसको कह सकते हैं उसकी बैठक हुई और जो उसमें सवाल तय किए गए उसे फिर विस्तार से जो बैठक हुई भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेताओं की प्रदेश में, उसमें रखा गया। और हमारी जो जानकारी है उसके अनुसार बीएल संतोष जी बस सुनते रहे और लोग एक एक करके अपनी बातें कहते रहे। और प्रश्न यही था, उन्होंने बस इतना जानना चाहा था कि जो हमारा पारंपरिक वोट था, जो हमारे साथ पिछले दो चुनाव में था, गैर जाटव दलित, गैर यादव ओबीसी, आखिर ये वोट गए तो गए कहाँ?
हम्म।
आखिर ये वोट छिटके अगर, तभी तो हमारा आंकड़ा बासठ से तैंतीस आ गया, तो ये गए तो गए कहाँ? और सब लोगों ने कहा कि उसका जवाब जो है दरअसल वो कि उन्होंने अपने वोटिंग प्रेफरेंस बदल लिए और भाजपा की जगह उन्होंने सपा को वोट दिए। और इसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि 400 पार का जो नारा था उसने ऐसा नैरेटिव उत्पन्न किया कि अगर इन्हें 400 आया तो संविधान बदल जाएगा, आरक्षण चला जाएगा। खैर, वो रिपोर्ट बनी है, उसमें ये सब भी है बातें कि कौन से वो विधायक थे जो अपने अपने क्षेत्रों में अपने उम्मीदवारों को जिता नहीं पाए हैं, अपने सांसद
हम्म।
की सीट पर जो पार्टी टिकट लेकर के गया था व्यक्ति उसे जिता नहीं पाए, और क्या वो कहीं साजिशन उन्होंने नहीं उनको जिताया या फिर वो अक्षम हो गए हैं, उनके पास वोट ही नहीं रह गए।
हम्म।
तो ये भी ये रिपोर्ट तय करेगी कि कितने लोगों की टिकटें कटने वाली हैं विधानसभा चुनाव में।
हम्म।
तो ये तमाम मंथन जो चल रहा है, ये मंथन अपने आप में इस बात की ओर इशारा करता है कि जो गणित पिछड़ा दलित और अल्पसंख्यक का samajwadi party ने बिठाया था, न केवल उसने सीटों में इजाफा किया है, बल्कि एक बारगी साल 2017 से सत्ता में भारतीय जनता पार्टी प्रदेश में है उत्तर प्रदेश के, उसकी नींव को भी कहीं ना कहीं हिला सा दिया है।
हम्म।
और इस कारण से भी ये मानकर चला जा रहा है कि ये जो उपचुनाव हैं, अब ये उपचुनाव होंगे वो जो तीन राज्यों के विधानसभा चुनाव होने हैं, झारखंड, महाराष्ट्र और हरियाणा, उसके साथ ही होंगे।
उनके साथ उसके साथ होंगे। लेकिन उत्तर प्रदेश की खास तौर पे बात करें तो यहाँ पर PDA का जो फॉर्मूला था, Akhilesh Yadav ने जो एक सामाजिक गुणा गणित बैठाया था, उसके सामने भारतीय जनता पार्टी क्या प्लानिंग लेके आ रही है और जो कहा जा रहा है प्लान ए जो अगड़ा है उनको किस तरह से साथ इस PDA फॉर्मूले के साथ में जोड़ा जाएगा। एक यात्रा भी होनी है, जरा उसको भी जरा विस्तार से हमारे दर्शकों को समझाइए कि किस तरह से भारतीय जनता पार्टी काउंटर करने की कोशिश कर रही है इस PDA को।
देखिए, पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक, ये वोट कॉम्बिनेशन कैसे बहुत ही फॉर्मिडेबल है, बहुत ही मजबूत है। इसको ऐसे समझिए कि जो पूर्वी उत्तर प्रदेश है, ख़ास तौर पर पूर्वी उत्तर प्रदेश में जो माना ये जाता है कि जो वैसे तो पूरे प्रदेश का यह आंकड़ा है, तेरह चौदह फीसदी यादव जाति के वोट्स हैं, करीब इक्कीस फीसदी दलित आबादी के वोट्स हैं और करीब बीस फीसदी के आसपास मुस्लिम वोट बैंक है। अगर आप सबको जोड़ें तो ये पचास का आंकड़ा पार कर जाता है।
हम्म।
तो कोई भी जो कॉम्बिनेशन है वो सामने नहीं रह जाता है इस कॉम्बिनेशन के। इस कॉम्बिनेशन को पहले इसीलिए कमज़ोर कर दिया जाता था भारतीय जनता पार्टी के द्वारा, क्योंकि दावेदार के तौर पर इसी कॉम्बिनेशन का बीएसपी भी होती थी।
हम्म।
तो इस बार जो बीएसपी की स्थिति हुई है उसके पास न कोई पिछड़ा वोट गया, न कोई मुस्लिम वोट गया, और दलित वोटों में भी उनके पास जो दलित वोट आए बस जाटवों के आए, बाकी के दलित वोट जो है वो सपा को चले गए। तो नतीजा ये हुआ कि ये जो पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक, ये कॉम्बिनेशन सब पे भारी पड़ गया। अब ये सोचा जा रहा है कि इसका काट क्या हो सकता है। भारतीय जनता पार्टी इस प्रयास में लगी है। तो अब उनकी तरफ से जैसे कि एक, अब इसे आप ट्रायल बलून ही कह सकते हैं, क्योंकि एक नेता हैं कौशल किशोर, मोहनलालगंज से लगातार दो बार सांसद भी रहे थे, केंद्रीय मंत्री भी थे।
हम्म।
अब वो जो है सटी हुई सीट है, करीब करीब लखनऊ में ही सीट वो पड़ती है।
लखनऊ से सटी हुई सीट, हाँ बिल्कुल।
तो उन्होंने डीपीए चलाने का कार्यक्रम बनाया है पंद्रह अगस्त से और कहा है कि दलित पिछड़ा और अगड़ा, उन्होंने अल्पसंख्यक को हटा दिया है और यहाँ ए जो है वो अगड़ा हो गया है।
हम्म।
अखिलेश वाले PDA में ए जो है अल्पसंख्यक है, यहाँ अगड़ा है। और हम ऐसे निकालेंगे और समझाएंगे लोगों को कि हम कभी भी संविधान नहीं बदलना चाहते थे और ये हमारे खिलाफ एक नैरेटिव तैयार किया गया था और हमें बदनाम करके हमसे सीटें ली गई हैं। देखिए, कौशल किशोर बहुत नामी गिरामी नेता हो ऐसा नहीं है। वो ठीक है कि दो बार के सांसद है, केंद्र में मंत्री भी रहे हैं, लेकिन चूंकि वो दलित समाज से आते हैं तो वो अगर ये बातें कहते हैं तो मीनिंगफुल लगेंगी। अगर मान लीजिए कि कोई और कहते हैं, अब उसी लखनऊ की दूसरी सीट पर राजनाथ जी हैं, वो अगर ये बात कहते हैं तो जाहिर है वो प्रभाव नहीं छोड़ेगा।
जबकि वो केंद्रीय मंत्री है, मतलब बड़े नेता हैं,
जबकि बड़े नेता हैं, बहुत बड़े चेहरे हैं, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, ले प्रदेश पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रह चुके हैं, लेकिन यहाँ पर सवाल है दलित और पिछड़ों का, और वो वोट अगर खिसका है तो किस तरह से करें।
हम्म। अध्यक्ष। हम्म।
अब मैं ये देख रहा हूँ कि जहाँ तक कौशल किशोर जी का सवाल है, वो बिना आलाकमान की अनुमति के इस तरह की यात्रा तो क्या ही निकालेंगे।
हम्म।
लेकिन ये ज़रूर है कि उत्तर प्रदेश में ख़ास तौर पर अगर आप देखें तो जितने उत्तर प्रदेश में, पूर्वी उत्तर प्रदेश में ये PDA चला है, अगर वो विधानसभा में भी चल जाता है तो बहुत मुश्किल हो जाएगी।
हम्म।
और इसीलिए ये उपचुनाव कहीं सेमीफाइनल जैसा ना लगे, इसीलिए ज़रूरी है कि उपचुनाव की भी बढ़िया तैयारी हो जाए और उसके बाद उसमें उतरे
यानी समय मिल जाए उसका।
और उसके बाद वहाँ से जो शुरुआत हो तो फिर जाकर के हम विधानसभा चुनाव 2027 दूर है, पर फिर भी ये जो डर आया है, इस डर को काउंटर करने का कोई तरीका हम ईजाद कर लें।
हम्म।
और इसी कारण से हम बहुत ज़्यादा उत्सुकता चुनाव हो जाए उत्तर प्रदेश में, उपचुनाव जल्दी हो जाए, हम नहीं देख पा रहे हैं।
अच्छा, अ, क्योंकि लोकसभा चुनाव में नतीजे उतने अच्छे भारतीय जनता पार्टी के लिए नहीं रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी की एक तरह से लोग कह रहे हैं हार हुई है, और अगर इन 10 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाती है तो आगे आने वाले जो चुनाव हैं वहां तक का जो सफ़र होगा वो भारतीय जनता पार्टी के लिए काफ़ी मुश्किल होगा। अगर इन 10 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी, जो कि कुछ ही महीनों में इलेक्शन होंगे ही, उपचुनाव होंगे ही, क्योंकि 6 महीने की मियाद होती है, तो उसमें अगर जीतती है, इन सीटों में ज़्यादा से ज़्यादा सीटें भारतीय जनता पार्टी के खेमे में जाती हैं, तो फिर भारतीय जनता पार्टी के लिए आगे की राह थोड़ी आसान नज़र आएगी। क्या हम इस तरह से इसको देख सकते हैं? इन 10 सीटों का जो चुनाव है ये 27 पर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा। जो जब तक 27 के इलेक्शन नहीं हो रहे तब से लेकर जब तक रिजल्ट आएंगे उपचुनाव के, तब से लेकर इस बीच के जो समय रहेगा वो भारतीय जनता पार्टी के लिए कैसा रहेगा, ये इस उपचुनाव के नतीजे तय करने वाले हैं।
अब देखिए, सिद्धांत में तो आपकी बात मुझे सही लगती है कि इस पर अगर मजबूत भारतीय जनता पार्टी साबित होती है तो उसके लिए 27 की राह जो है वो थोड़ी सुगम होगी। लोकसभा के नतीजों से तो सुगम नहीं दिख रही है। पर दूसरी बात भी समझिए कि सीटें कौन-कौन सी हैं और वहाँ से फिर ये जो सुगमता वाली लाइन है ये थोड़ी सी आपको डिस्टर्ब दिखाई पड़ेगी। मिल्कीपुर, अयोध्या में मिल्कीपुर, फैजाबाद की सीट से अवधेश प्रसाद चुन करके आए हैं, लेकिन वो विधायक थे तो कहाँ से विधायक थे?
हम्म, हम्म,
तो मिल्कीपुर से विधायक थे।
हम्म,
तो अगर वो लोकसभा जीत के आए हैं तो क्या अपनी विधानसभा हार जाएंगे?
हार जाएंगे। <laughs> बिल्कुल।
क्या क्या करहल की सीट अखिलेश हारेंगे?
करहल की सीट Akhilesh Yadav. हम्म, मैं बता दूं दर्शकों को, 8 और सीटें हैं।
तो इस तरह से बहुत सी सीटें हैं।
कटहरी है, कुंदरकी है, गाजियाबाद, खैर, फूलपुर, मीरापुर, मझवा और सीसामऊ, ये 10 सीटें हैं।
यहाँ सीसामऊ जो सीट है वो इरफान सोलंकी के द्वारा खाली की गई है, क्योंकि एमपी एमएलए कोर्ट में वो सजा पा गए सात साल की, तो उनकी सीट जो है वो आ, इस कारण से, लेकिन बाकी के तो नौ लोग जो हैं वो चुन करके सांसद बने हैं, इसीलिए दस सीटें हैं।
हम्म, हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसीलिए बहुत आसान नहीं होने जा रहा है ये जो लड़ाई है। ये लड़ाई तो बहुत टफ लड़ाई मानी जाएगी, क्योंकि आपको वैसी वैसी सीटों पर कंटेस्ट करना है जो नज़ीर बन गई हैं।
हम्म।
जैसे कि फैज़ाबाद में मिल्कीपुर है, और मिल्कीपुर में आपको बताऊं कि इसके पहले लड़ा करते थे मित्रसेन यादव, जो कि samajwadi party के ही थे और उसके पहले कई अन्य दलों में रहे थे, और वो सीट हमेशा वो जीत लेते थे, बहुत आसानी से वो नहीं हारते थे वो सीट। तो मिल्कीपुर तो सदा से मुश्किल रहा है सीट। उनके जाने के बाद अब अवधेश प्रसाद ने पकड़ लिया, और अवधेश प्रसाद भी नौ बार के विधायक हैं, तो अपनी सीट तो ये इसका मतलब दांत से पकड़ के रखेंगे।
हम्म। हम्म।
करहल भी उसी तरह से डिफ़िकल्ट सीट होने जा रही है। तो इस तरह की सीटें जो है वो जीतना और चीज़ों को आसान कर लेना ये बहुत मुश्किल है, जब तक कि कोई सही कॉम्बिनेशन नहीं बैठ जाता। मैं इसलिए कह रहा हूँ ये क्योंकि देखिए, अगर मैं पूर्वांचल की ही बात करूँ जहाँ ये सबसे ज़्यादा चला है, तो 21 सीटें, 21 ज़िले हैं जहाँ पर सबसे ज़्यादा PDA का प्रभाव देखा गया और जहाँ से सबसे ज़्यादा सांसद निकले हैं samajwadi party के। उन 21 जिलों में 26 लोकसभा की सीटें हैं और ज़्यादातर सपा ने इस बार जीती हैं। अब इन्हीं 26 में से बनती हैं 130 विधानसभा।
हम्म।
तो आप देखिए कि अगर ये नहीं संभलता है तो फिर ये 130 विधानसभा मुश्किल में चली जाती हैं। और ऐसे में जबकि बीएसपी का धीरे धीरे कमज़ोर होना लगातार जारी है, तो ऐसा लगता है कि अगर केवल और जाटव वोटों के साथ बीएसपी रह जाती है, मुस्लिम वोट बैंक उसके साथ जाता नहीं है, तो वन ऑन वन फाइट हो जाता है, क्योंकि congress और सपा एक तरफ और congress एक रिचार्ज एनर्जी के साथ सामने आ रही है और मुस्लिम वोट बैंक अपने आप को बड़ा कंफर्टेबल पा रहा है।
हम्म।
सपा और congress अगर एक साथ खड़े हैं तो उसे कोई दिक्कत नहीं है, वो बीएसपी को बहुत आसानी से छोड़कर चला आ रहा है। तो ये एक बड़ी मुश्किल स्थिति। आप देख लीजिए कि कैसे डिस्ट्रीब्यूशन है सपा के सीटों का। 20 सीटें जो हैं वो ओबीसी से हैं, उनकी 20 सांसदी जो है, सांसदों की सीट ओबीसी के हैं, 8 जो है वो दलितों की हैं।
हम्म।
दलित समाज से आने वाले लोग सांसद बने हैं सपा की टिकट पर, और मुस्लिम समाज से आने वाले 4 और 5 सीटें अन्य समाज यानी कि सवर्ण समाज से आए हैं। 20 और 8 अगर आप जोड़ें तो पी और डी जो है मिलाकर के 28 हो जाते हैं, और उसमें अगर आप अल्पसंख्यक जोड़ देते हैं तो 4, यानी कि 32 सीटें जो हैं वो चली जाती हैं इस अलायंस को।
हम्म।
तो ये अलायंस एक ऐसे फॉर्मूले के तौर पर सामने आ गया है जो बहुत ज़्यादा मुश्किल साबित हो सकता है भारतीय जनता पार्टी के लिए। और इसीलिए वो जो चिंतन, आत्ममंथन और वो तमाम बैठकें जो हैं, अभी 14 तारीख को फिर से बैठक होने जा रही है भारतीय जनता पार्टी की लखनऊ में, और ये सब कुछ तय होने के बाद ही कोई चुनावी परीक्षा में, क्योंकि हर चुनावी परीक्षा अब वो अग्नि परीक्षा की तरह उत्तर प्रदेश में होगी।
अग्नि परीक्षा होगी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। PDA ने परेशानी खड़ी की है, माथे पर पसीना भारतीय जनता पार्टी के है, इस बात में कोई शक नहीं है, लेकिन उसकी एक काट ढूंढने की कोशिश कौशल किशोर, जो कि मोहनलालगंज से सांसद रहे दो बार के, उन्होंने निकालने की कोशिश की है। अब उनकी, उनके प्रयास कितने सक्सेसफुल होते हैं, कितने कामयाब होते हैं, ये आने वाले वक्त में पता चलेगा। लेकिन PDA ने परेशानी तो खड़ी की है, इसकी काट भारतीय जनता पार्टी को विधानसभा चुनाव से पहले निकाल लेनी है। अगर नहीं निकाला तो फिर लोकसभा चुनाव में जिस तरह का हश्र हुआ है वैसा कहीं विधानसभा में ना हो जाए। हमें कमेंट करके बताइए आपको क्या लगता है। बहुत बहुत शुक्रिया।